मुंबई हॉन्टेड प्लेसेस, ये हैं मुंबई की सबसे डरावनी जगहें, जहाँ शाम ढलने के बाद परिंदा भी नहीं मारता पर। एक, मुंबई हॉन्टेड प्लेसेस, आज के विज्ञान के युग में भले ही कुछ लोग भूत प्रेत की बातों पर विश्वास ना करें, लेकिन हमारे देश में कई ऐसी जगहें हैं जिन्हें भूतिया कहा जाता है। आज हम भी आपको महाराष्ट्र की मायानगरी यानी मुंबई की कुछ ऐसी ही जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जो काफ़ी डरावनी है। चलिए जानते हैं इनके नाम। दो, टावर ऑफ साइलेंस। इस जगह का यूज़ पारसी समुदाय के लोग कब्रगाह के तौर पर करते थे। जानकारी के अनुसार यहाँ पर लोगों को मरने के बाद गिद्धों के खाने के लिए छोड़ देते थे। वहीं लोगों ने इस जगह को लेकर कई भयानक घटनाएँ बताई है, इसलिए इसे भी भूतिया कहा जाता है। तीन, पवनहा स्क्वाटर्स। ये भी मुंबई की डरावनी जगहों में से एक है। यहाँ के लोगों का कहना है कि शाम होने के बाद उन्हें यहाँ एक लड़की की आत्मा दिखाई देती है जिसके हाथों पर आग लगी होती है। जानकारी के अनुसार एक सलमा नाम की लड़की ने अपने आप को आग लगाकर जान दे दी थी, जिसके बाद से इस इलाके में उसकी आत्मा भटकती है। चार, मुकेश मिल्स। बॉलीवुड के गढ़ कहे जाने वाले मुंबई के कोलाबा में समुद्र का पास मौजूद मुकेश मिल्स एक डरावनी जगह मानी जाती है। ये जगह 11 एकड़ में फैली हुई है। इस जगह का नाम देश की 10 सबसे हॉन्टेड जगहों की लिस्ट में भी शामिल है। पाँच, ग्रैंड परादी टावर्स। तीन टावरों वाले ग्रैंड परादी में कई मौतें हो चुकी है। यहाँ पर एक ही परिवार के पांच लोगों ने आत्महत्या कर ली, जिसके बाद स्थानीय लोगों का कहना है कि इन लोगों को कोई अनजानी ताकत रेलिंग तक ले गई और उन्होंने कूदकर जान दे दी। छह, संजय गांधी नेशनल पार्क। इस पार्क को लेकर कहा जाता है कि यहाँ एक महिला की आत्मा रहती है, जो यहाँ से गाड़ी लेकर जाने वाले लोगों को रोकती है। अगर वो लोग गाड़ी नहीं रोकते तो वो उनके पीछे भागती है। सात, डिसूजा चौल। इस चौल को लेकर कई डरावनी कहानियां फेमस है। कहा जाता है कि कई सालों पहले यहाँ एक महिला ने कुएं में कूदकर अपनी जान दे दी थी, जिसके बाद से उसकी आत्मा यहाँ भटकती रहती है। आज भी शाम होने के बाद इस चौल के पास कोई नहीं जाता। आठ, होटल ताजमहल पैलेस। ये होटल मुंबई का सबसे फेमस होटल है, लेकिन यहाँ की भी कई भूतिया कहानी फेमस है। इस होटल को French architect W A Chambers ने डिज़ाइन किया था, लेकिन जब वो इंग्लैंड से यहाँ आए तो उन्होंने देखा कि उनके डिजाइन के हिसाब से होटल तैयार नहीं किया गया, जिसके बाद उन्होंने निराश होकर यहाँ की पांचवीं मंजिल से कूदकर जान दे दी। इस घटना के बाद से कई लोगों सहित होटल स्टाफ का भी मानना है कि चैम्बर्स का भूत वहां कई बार टहलता हुआ देखा गया है। नौ, आरे मिल्क कॉलोनी। इस कॉलोनी को भी मुंबई की भूतिया जगहों में शामिल किया गया है। स्थानीय लोगों की माने तो यहाँ रात को एक महिला की आत्मा लोगों से लिफ्ट मांगती है, इसलिए वहाँ शाम होने के बाद कोई नहीं जाता।